नमस्कार, आप LiveCities देख रहे हैं, मैं हूं जय शुक्ला। Social Media एक ऐसा माध्यम जिस पर आप अपनी अभिव्यक्ति को जाहिर करते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि इसकी भी एक मर्यादा है? ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आपने देखा होगा कि Social Media पर लोग आजकल कुछ भी लिख जाते हैं, लेकिन अब ऐसा नहीं होने वाला है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप धरा जाइएगा। पूरी खबर विस्तार से सुनिए। Social Media पर मंत्री, सांसद, विधायक, अधिकारी और कर्मचारी के साथ साथ किसी अन्य व्यक्ति के खिलाफ अनाप शनाप टिप्पणी पर अब कानूनी कार्रवाई होगी। प्रतिष्ठा हनन या छवि धूमिल करने के आरोप में IT act के धाराओं के तहत मामला दर्ज होगा और जांच की जाएगी। आर्थिक अपराध इकाई ने बिहार के सभी विभागों के प्रधान सचिव और सचिवों को पत्र लिखकर ऐसे किसी पोस्ट की शिकायत करने को कहा है। Social Media पर किसी के खिलाफ आपत्तिजनक या तथ्यहीन पोस्ट करने पर अब कार्रवाई हो सकती है। गुरुवार को इस संबंध में ईओयू द्वारा जारी पत्र में ऐसे किसी पोस्ट की सूचना देने का आग्रह किया गया है जिससे व्यक्ति या संस्थान के साथ सरकार की प्रतिष्ठा का हनन होता है या किसी की छवि धूमिल होती है। इस श्रेणी में आपत्तिजनक, अभद्र और भ्रांतिपूर्ण टिप्पणी आएगी। आईजीएयू ने सभी विभागों के प्रधान सचिव और सचिवों को पत्र लिखकर कहा है कि उनके अधीन किसी अधिकारी कर्मचारी के खिलाफ ऐसा कोई पोस्ट सामने आता है तो तुरंत इसकी जानकारी दें। इसे Social Media का दुरुपयोग मानते हुए जांच की जाएगी और IT act के तहत पोस्ट डालने वाले के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी। साइबर क्राइम की रोकथाम के लिए राज्य में ईओयू को नोडल एजेंसी बनाया गया है। साइबर क्राइम से जुड़े मामलों की जांच में वो स्थानीय पुलिस को भी सहयोग देती है। चूंकि भ्रामक या आपत्तिजनक पोस्ट साइबर क्राइम की श्रेणी में आएगा, लिहाजा ईओयू की ओर से ये पत्र लिखा गया है। माननीयों के साथ किसी सरकारी अधिकारी, कर्मचारी या अन्य व्यक्ति की प्रतिष्ठा का हनन या छवि धूमिल करने के लिए Social Media पर किए जाने वाले आपत्तिजनक, भ्रामक या अभद्र टिप्पणी की शिकायत मिलती है तो नियमानुसार कानूनी कार्रवाई की जाएगी। ये सख्त निर्देश दिया गया है ईओयू के एडीजी की तरफ से। और अब ऐसा नहीं होगा कि Social Media पर कुछ भी लिखकर निकल जाना पड़ेगा, क्योंकि लगातार आप अपने अभिव्यक्ति की आज़ादी तो है ही, लेकिन उसकी भी एक सीमा है, उसका भी एक, उसकी भी एक मर्यादा होती है। कुछ भी लिख देना ये अब बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और यही कारण है कि अब ईओयू ने बड़ा फैसला लिया है और साइबर क्राइम की रोकथाम को मद्देनजर रखते हुए भी ऐसी कार्रवाई करने की बात की जा रही है कि Social Media पर अगर अधिकारियों, किसी माननीयों या फिर किसी अन्य व्यक्ति के खिलाफ आप अभद्र टिप्पणी करते हैं, कुछ भ्रांतिपूर्ण खबर फैलाते हैं, तो आप पर केस दर्ज हो सकता है, आप पर कानूनी कार्रवाई हो सकती है और इससे बचने की ज़रूरत है। आप बने रहें LiveCities के साथ। तमाम खबरें हम आपको देंगे, लेकिन उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें। इसके अलावा आप हमें Twitter पर जरूर फॉलो करें। धन्यवाद।